तीन तीन चंद्रायन के लांचिंग पैड का इस लो के लिए निर्मार करने वाले ही सी के करमचारियों को अगर 18 महीने से सरकार तंखा नहीं दे रही है तो विक्टार ऐसी मोदी सरकार पे इतना जूटा सरकार हैं आज तक नहीं देखें हो जो यह जितना भी आप इंडस्ट् 18 महीने से यह मजदूर आज भूग से मर रहे हैं नाशकार दोस्तों मैं हूं रवी कौशल और आप देख रहे हैं यूज क्लिक पिछले दिनों जब चंद्रयान 3 की चंद्रमा पर सफ्ट लेंडिंग हुई तो इसरे के वज्ञानिकों की पूरे देश ने सारीफ की लेकिन यह बात कम लोगों को पता है कि चंद्रयान 3 का जो लांचिंग पैड है उसको जिन मजदूरों ने बनाया वो पिछले 18 महीने से अपनी सेलरी को लेकर इधर उधर भटक रहे हैं आज हम दिली के जंतर मंतर पे हैं जहां पर हैवी एंजिनिरिंग कोपरेशन के मजदूर रा भी बताते हैं कि मोधी सरकार अपनी ही सरकारी कमपनियों का भला नहीं चाहते हैं जोहरलाल नहरूजी का यही सबना था कि जो हम दूसरे देसों से इंपोर्ट करते हैं, हमारे यहां एक ऐसा कारखाना होना चाहिए, जो कि इस कारखाने से हम कारखाना पैदा करेंगे, कमाएंगे नहीं, इससे हमको बिजनेस नहीं करना है, यह हम समानियां से बना करके हम कि कि हुआ कि देश के उत्तान के लिए दुनिया बर्के कालकार खान्य बने जितने भी कार खाने नहीं देखते हैं चाहिए सेल चाहिए भेल है और भी विशाका पत्नम ह nasal कहीं भी आपका कार कारा न देकिए उसमें e-Lextर का बहुत ही महत्थ grey योगदान तो यह पता चल ला था कि आजित्ते एलवन के प्रोजक्ट हैं वह आप लोगों ने बनाए इस रोगे प्रोजक्ट आप जो हैं आप यह एंडल कर रहे हैं पैसा तो है नहीं आपके पास तो बना कैसे रहे हैं नहीं हमारी जो इस रोदिए वह बनाने के लिए एस रोदिया था हम लोग को बनाने के लिए और हम लोग बना के दिया उसको इस गया जो आलक अलक डिपार्टमेंट से खरके एसेमली होके जाता है लेकिन हम लोग अभी तक पैसा नहीं दिया गया और मोधी जी जो अपने आये थे चीची के अंदर जो परभातर मिधान है वो बोले थे घमिनिस्टी को चलाएंगे इतना जूटा सरकार हम आज तक नहीं देखें जो जो मोधी जी इतना जूटा नहीं देखें वो अपना लिए निकाल के रोजी रोटी रियस कलारे मोमों बेच रहा है कि इसा इस्तिति हुआ कि मने का बोले हम ऐसा इसा इस्तिति बता बोलने के लाइक नहीं है लेकिन इसा इस्तिति हो गया है माज़ूरों के पास हम सरकार से इतना काना चाहते हैं कि एक तरफ आप इंडिया साइनिंग इंडिया ये इंडिया खेलेगा इंडिया जीतेगा बगेर बगेर तरह के नाराय अप लगाते थे तो हम जिस कंपनी से आते हैं वो कंपनी जो है उसे जब जब जबार लान नेरु जी ने लगाये थे प्रदान मंत्री हमारे थे तो वो कहे थे कि यह जो है मदर प्लांट है माह जननी है यह नो प्रोफिट नो लॉस में चलेगी इसके लिए कोई प्रोफिट लॉस की बात नहीं थी यह जितना भी आप इंडस्ट्री देख सकते हैं भारत में बड़ी-बड़ी कारखाना यह जो संब्र जावर थे और सब़स्ट्री हो लॉस से आपका काम चल रहा है और आज हमें हाशिये पर धकिल चुके हैं हम लोग कहा जाए और कल आप एक भी कार ठाना यह लगाये नहीं है जहांकि बरकरों की बिरत पैमाने पर नौकरी रोज़गार मिल सके एक तरह आप नारा लगाते हैं कि हर साल 2 करोड हम रोज़गार देंगे वो 2 करोड रोज़गार कहा गया जो रोज़गार में है उसे तो पूरानी मशिन से बरतमान जूग में हम कपीट नहीं कर सकते जैसे पहले टेली फून था घुमाने वाला फिर हुआ भाइस वाला फिर हो गया पोकट में फिर छोटका हुआ फिर अभी भाइस मेल कीजिए सामने देखिए तो दुनिया में टेक्नोजिकल डेवलप्मेंट हो रहा अगर एचिसी की पुरानी मशिनों से हम कंपीट करना चाहेंगे तो दिलिप कुमार का एक नया दोर था उसमें दिखाता था कि कार से कंपीट करा बल गारी इस सिनेमा में हो सकता है प्रेटल में साथ साल की पुरानी में हर कर खाना अपना डेटेस डेवलप्मेंट के लिए कर खाना को चलाने के लिए ट्याटा भी करती है इसका मोर्डनाइजसन आज तक हुआ नहीं आधुनी करन अगर होगा तो नया में खड़ा हो जाएगा एचिसी जो दुनिया में कही कर दो हजार चोदा के पहले भी प्रोफिट में रहा उसके बाद लॉस में आया 5 साल लॉस में रही हमारा लॉस होने का कारण है कि केंसरकार चार साल से हम लोगों को cmd अस्थाई नहीं दिए डारेक्टर अस्थाई नहीं दिए जब आपका घर चलाने का जो परिवार का जो में अब आप समझ सकते हैं कि जो चार साल में चार बारा होंगे वो यह चीज़ पर क्या ध्यान देंगे आज हम लोगो 1300 करोर रुप्या का वर्क आउडर है लेकिन रो माटेरियल के लिए हम लोग पास पैसा नहीं है जो भी उसमें हम लोग का 60% काम हो चुका है यह चीज़ पास था हमने उनसे भी हम लोग गुहार लगाई थी उन्होंने आश्वसन दिया था कि एक महिना दो महिना के अंदर में हम आपको बैंक गरांटी सरे 700 करोर का दे रहे हैं लेकिन आज तक अभी 6 महिना हो गया 7 महिना हो गया लेकिन बैंक गरांटी भी नहीं हुआ है के लिए लॉंचिंग पैर से लिखे सब्सक्राइब करन बनाएं 2016 में 600 कमिटी का गठन सरकार ने किया और नीती आयोग के सबसे बड़े सदस्ते अनुभवी सदस्ते डाक्टर भी के सार्षवत थे उन्होंने मेकोंड के कंसल्टेंट बहाल करके सारा जाज किदाया करने के बाद यह आया कि एचिसी को हर हाल में चलाना चाहिए इसका मोडनाइजेशन करो पुराना हो गया बुड़ी हो गई है उसको जवान करो लेटेस टेक्रोजी से एक 17 मार्क में एस्टेंडिंग कमिटी पार्लेमेंट में रखा गया उसने कहा कि नहीं आप पैके दीजिए एचिसी को चलाइए एचिसी को आधुरी के करन की जिए पुरानी मसिन है इसलिए घटा हो रहा है फिर 18 में भी हुआ हर बार पार्लेमेंट की कमिटी जो बंती है पब्रिक सेक्टर की उसमें कहां कि इसको नहीं बंद किया जा सकता है मंत्री जी से हम लोग 6 फरवरी 2023 को मिलने गए उन्होंने का मोदी जी फाइल लखे मैं क्या करूं वह तो बंद करना चाहते हैं मैं बंद करना नहीं चाहता मैं चलाओंगा मैं बैंक गारंटी का परबं कर रहा हूं मौदड़नाइजेस्ट के हम लड़ रहे हैं लड़ के रहे हैं मोदी जी क्या अलावे कोई हैं फिर 2023 में लेटस्ट मीटिंव परलेमेंटी कमिटी का उसने कर दिया परलेमेंट के मिटिया कि नहीं इसको मोद्डाइजिस्टन होना है बंद नहीं कर सकते हैं लिदा भाण वी सरकार जो है वो अपनी सरकारी कंपनियों का भला क्यूं नहीं चाहरी है और क्यूं जो है चीजे जैसे जो कमपनी वह फंड्स के अभाव में मर रही है नहीं ये तो उसकी नियत और नीती का सवाल है आते के साथ उसने पब्लिक सेक्टर को कौडी के मोल बेचने का नीती बनाया नीती आयोग ने 48 पब्लिक सेक्टर को 48 पब्लिक सेक्टर को बेचने के लिए चिन्हित करके रखा और उसी के तहद मैं जब मिनिस्टर रहा तो इसको हमने रिवाइब किया यह दो हजार-चोधा के बाद पिछले तीन-चार बश्शों में इसका गला घूंट करके नहीं इसको वरकिंग कैप्टल दे रहा है नहीं इसको वरकिंग मेटेरियल दे रहा है ना वहाँ चैर्मेन कोई है ना वहाँ डैरेक्टर कोई है तो जो सरकार का प्रतिसान है अगर उसको ऐसे चलाने का प्रयास कर रहा है तो इसका मतलब कि उसको बरबाद कर दे हैं उसके बाद कहीं तो बंद हो गया अब इसको कोड़ी के मौल अपने मित्रों को दे देगा तो मुझ्दू संगड़ा ये चंद्रियान चंद्रियान का जो ये राउंचिंग पैड एक दो तीन चंद्रियान वन टू त्री इसका इन्हों ने बना है राउंचिंग पैड और भी इसके मेटेरियल बना है लेकिन ऐसी इस सिती में आज मोदी जी फोटो घिचाते ठक नहीं लेकिन 18 महींशे ये मजजूर आज भूक से मर रही है तो धिकारे और सिर्टी सरकार पर जो अपने अपने गयर प्रशह ले आं करने वाले लोगों का ज्हान ज्यान नहीं रखती जो अपने देश के लिए खून पसीना और महनद करने वाले लोगों का ज्यान नहीं रखती उनको दो वक्त की रोटी के लिए मजबूर कर देती हैं तो मैं आपके इस मांग में आपके साथ हूँ इसके आदमी करन का मामला आपने उठाया करम-चारियों क पूरा योगदान रहा है और उस कंपनी के साथ सरकार ऐसा कर रही है तो कोई अचंबा नहीं होता है इस बास से क्योंकि सरकार सभी पुब्लिक सेक्टर कंपनियों के साथ ऐसा कर रही है अभी दिल्ली में हमने देखा सीयल के साथ उन्होंने क्या किया पिछले दो साल से सीयल के अंदलनकारी साती लड़ रहे हैं तब जाकर उसको अभी तक बचाये हुए है और सरकार मोका तलाश रही है कि किसी तरह से उसको जो है प्राइवेट आतों में दे दिया जाए इसी तरह से एर इंडिया ए रेल बेल स सबकुल सरकार बेचने में लग रही है तो सरकार का इसके उसमें कोई भी इंट्रेस्ट नहीं है कि वो इस कंपनी को बचाए जरूर ऐसा हो सकता है कि जिस तरह से रफेल आया था और जिसको एक सुई बनाने का भी सुई बनाने का भी अनुबाव नहीं था उनको रफेल के पार्टस बनाने के लिए दे दिये कमपनी को जबकि इंदुस्तान एरणॉटिक्स लिमिटेड हेल जो है वो जाज बनाती है उसको उसकी मेंटेनेंस का काम नहीं दिया तो यह जो कंपनी के साथ जो भारत सरकार कर रही है यह एक साजिश के दैद कर रही है यह जरूर इसी क केंपनी को घाटे में ले जाके और जो है किसी भी प्राइवेट उसको देना देने की साजिश है जिसका हम दिल्ली CITU की तरफ से भी विरोध करते हैं और HEC के करमचारियों के आंदर उनको पूरा समर्थन करते हैं जब जब भी HECL के करमचारियों को जरुत होएगी दिल्ली का अजारों अजार मजदूर उनके साथ रहेगा